Hey Louise, how you all? कैसी है मेरी लवीज आर्मी? मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। फाइनली आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसा एंजल कोड नंबर लेकर आई हूँ जो आपके लक के लिए आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। नो मैटर आपकी कोई भी विश है, कोई भी मैनिफेस्टेशन टेक्निक है, आप इस एंजल कोड से वो हर चीज़ को मैनिफेस्ट कर सकते हो जो आप अपनी लाइफ में डिजायर्डली चाहते हो। मतलब बेसिकली अगर बात करी जाए तो ये एक ANGEL NUMBER ऐसा ANGEL NUMBER है जो आपके लक को इन्हांस करेगा। हम सब चाहते हैं कि हमारा लक हमारा साथ दे तो हर काम सक्सेसफुल बन जाए, हमारा लक अगर साथ दे तो हमारे काम को यू नो सक्सेसफुल बना सकते हैं। तो आज ये एंजल कोड नंबर इसीलिए है। आप चाहें तो इस एंजल कोड को अपनी कोई भी विश के लिए लिख सकते हैं, कोई भी विश के लिए यूज़ कर सकते हैं। जॉब इंटरव्यू में जा रहे हैं तो कर सकते हैं, रिजल्ट्स का वेट कर रहे हैं तो आप चैंट ही चैंट मनी मन में कर सकते हैं। मतलब आप अपनी कोई भी विश यहाँ पर रख सकते हैं। एंजल कोड्स बहुत सारे होते हैं और आई एम डैम श्योर आप में से बहुत सारे लोग अपनी अलग अलग विश के लिए एंजल कोड्स यूज कर रहे होंगे। अगर आप एंजल 1176 यूज कर रहे हो या लव कोड यूज कर रहे हो, जॉब कोड यूज कर रहे हो, करियर का कोड यूज कर रहे हो, डजेंट मैटर, आप इसको भी साथ ही साथ कर सकते हो। ये आपकी विश को और जल्दी मैनिफेस्ट करके देगा, जो आपकी इच्छाएँ हैं उसको और जल्दी मैनिफेस्ट करके देगा। कुछ समझ में नहीं आ रहा है, कितने सारे ANGEL NUMBERS है भाई, मैं तो कंफ्यूज हो गया हूँ या कंफ्यूज हो गई हूँ, तो आप ये वाले एंजल कोड को कर सकते हो। इसके साथ ही साथ एंजल 1176 को भी आप यूज कर सकते हो। लेकिन बेसिकली ये जो एंजल कोड नंबर है ये आपके लक को इंक्रीज करने के लिए, आपके लक को एनहांस करने के लिए है। तो चलिए जानते हैं इस एंजल कोड के बारे में, लेकिन पहले सबसे इंपॉर्टेंट नंबर क्या है ये जान लेते हैं। सो, आपका ANGEL NUMBER कुछ इस प्रकार है, 817219738। आई रिपीट, 817219738। यहाँ स्क्रीन पे आ गया है, आप लोग चाहे तो उसको गो थ्रू कर सकते हो, देख सकते हो। अब आपको इस एंजल कोड को रोज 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 चैंट करना है। कितनी बार चैंट करना है? 108 बार आपको मनी मन में चैंट करना है। चलते फिरते, ऑफिस में बैठे हुए, खाना बनाते हुए, जैसा मन करे बस आपको इसको चैंट करना है, पुटिंग दिस इंटेंशन। क्योंकि जब आप ANGEL NUMBERS को यूज करते हो ना, एक इंटेंशन पुट करना बहुत जरूरी है। तो आप इस ANGEL NUMBER को यही अफर्मेशन दोगे, थैंक यू सो मच कि आपने ANGEL NUMBER ने मेरा इतना ज्यादा लक बढ़ा दिया है और मेरा हर काम बिल्कुल सक्सेसफुल हो गया है। लगता है कोई काम ही पूरा नहीं होता, डिले होता जाता है, डिले होता जाता है। सबसे बेटर आप इस एंजल कोड को यूज करना शुरू कर दीजिए। बेसिकली ANGEL NUMBERS को यूज करने के तीन तरीके होते हैं, तो मैं पहले एक एक करके सारे तरीके बताऊँगी और आपको इनमें से जो बेस्ट लगता है आप अपनी तरफ से कर सकते हैं।
बहुत बिजी हैं, लाइफ बहुत हेक्टिक है, काम नहीं कर पाते, वर्क नहीं कर पाते, किसी पे फोकस नहीं कर पाते, दिन भर काम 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 लगा रहता है, तो अपनी left side of the body, अपने हाथ पे, अपने शोल्डर पे या अपनी थाई पे, कोई इस साइड नहीं लिखेगा। ये लोग ना, बहुत सारे लोग अपने पाम पर लिखते हैं, बिल्कुल भी नहीं लिखना है। आप ऐसी यहाँ पे या तो शोल्डर साइड लिख ले, थाई पर लिख ले, घुटने के नीचे भी नहीं लिखना है, ऊपर थाई साइड आप लिखेंगे। इस नंबर को ब्लू कलर के पेन से लिखेंगे। रोज नहाने के बाद लाइट हो जाएगा तो डार्क कर देंगे और उसको सर्कल कर देंगे। ओके, मेक श्योर इसको हाइड करके रखो तो ज्यादा है। आजकल बहुत सारे लोग शो करते हैं, दिखाते हैं, I do not feel कि करना चाहिए, कर भी सकते हो, इट्स योर कॉल, लेकिन हम किसी को क्यों बताएं कि हम क्या यूज कर रहे हैं। तो आप इस नंबर को अपनी left side of the body, left side of the body पर लिखेंगे। एक बार लिखना है सर्कल करके। कितने दिन लिखना है? 45 डेज तक आपको रोज करना है। रोज करना है मतलब रोज करना है। ये नहीं चार दिन लिखा पांचवें दिन छूट गया। अगर इनके बीच में पीरियड स्टार्ट हो गए हैं तो पैरों पे नहीं लिखेंगे, हाथ पे आप लिख सकते हो, left side of the body पे आप लिख सकते हो, लेकिन कंटिन्यूस बेसिस पर आपको उसको करना है। अगला सबसे फास्ट तरीका, सबसे फास्ट और सबसे इजी तरीका, जहां बैठे हो मनी मन में नंबर को चैंट करो, मनी मन में नंबर को चैंट करो। रात को सोने जा रहे हो, सो रहे हो, लेटे हुए हो, नेगेटिव थॉट्स उस टाइम ज्यादा चलते हैं, इट्स बेटर कि आप इस नंबर को मनी मन में चैंट करो। चिल्लाना नहीं है, सबको बताना नहीं है, अपने मन में रखो और डेली बेसिस पर आप इसको चैंट करना शुरू कर दो। यही नंबर को बोलना है थैंक यू कि मेरा लक इंक्रीज हो गया है, मेरा हर काम सक्सेसफुल बन गया है। तो आप इस नंबर को मनी मन में चैंट कर सकते हैं, लेकिन फिर भी कितनी बार करना चाहिए? 108 बार कर लो, सुबह दोपहर शाम रात जब मन करे, लेकिन पॉजिटिव मैनर में you will be chanting this code to enhance your luck. Now third one, अब ये थर्ड तरीका उन लोगों के लिए है जो lawofattraction के बिगनर्स हैं। जी हाँ, मेरी बिगनर्स फैमिली, बहुत सारे लोग नए नए ऐड हुए हैं चैनल में। तो आप लोग अगर बिगनर हैं, फोकस नहीं कर पा रहे हैं, सबकॉन्शियस माइंड तक चीज़ें इतने पॉजिटिवली नहीं बोल पा रहे हैं या वहां तक पहुंचा पा रहे हैं, तो आप इस नंबर को रोज 108 बार लिखोगे अपनी कॉपी में। एक नॉर्मल सी कॉपी बना लो, एक जर्नल मेंटेन कर लो, lawofattraction की एक प्यारी सी रजिस्टर खरीद कर ला सकते हो, बहुत सस्ता मिल जाएगा, कॉपी ला सकते हो। ब्लू कलर के पेन से आप इस नंबर को लिखेंगे। जेल हो सकता है, बॉल हो सकता है, डजेंट मैटर। पीरियड्स में भी आप ANGEL NUMBERS को यूज कर सकते हो, तो ये बिल्कुल भी ना सोचे कि पीरियड्स में नहीं कर सकते। बट हाँ, जितना ज़्यादा आप इस कोड को चैंट करोगे, लिख कर प्रैक्टिस करोगे, <clears throat> बहुत जल्दी रिजल्ट मिलेंगे। फर्स्ट वाला तो उन लोग के लिए था जो बिजी रहते हैं, लेकिन हाँ, आप अगर हाथ पे लिख रहे हो तो चैंट भी कर सकते हो, अगर आप कॉपी पे लिखते हो फिर भी मनी मन चैंट कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। बस रेगुलरिटी, जितना ज्यादा रेगुलरिटी के साथ, कंसिस्टेंसी के साथ करोगे, सबकॉन्शियस माइंड उसको लेना स्टार्ट कर देगा और जल्दी रिजल्ट मिलेंगे। फिर भी मैम कोई एक ऐसा टाइम जो सबसे बेस्ट हो इस नंबर को लिखने का, तो जब रात को सोने जाते हो 10 बजे, 11 बजे, 12 बजे, उसके आधे घंटे पहले लिख लिया करो। रात को नहीं हो पाता है, सब लोग आसपास रहते हैं, जब सुबह उठते हो उस समय पे भी आप इसे लिख सकते हो। ये दो टाइम सबसे बेस्ट होते हैं ANGEL NUMBERS को लिखने का।
इन दो टाइम पे नहीं लिख पा रहे हो तो पूरे दिन में कभी भी कर लो भाई, चॉइस आपकी है। नाउ सबसे इंपॉर्टेंट चीज, हम और भी ANGEL NUMBERS कर रहे हैं, कोड्स कर रहे हैं, बिल्कुल आप इसे कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। Number second and most important thing for all the you know viewers जिनके मन में ये क्वेश्चन आ सकता है कि अगर बीच में छूट जाता है तो क्या फिर से स्टार्ट करना है या फिर कंटिन्यू करना है। अगर बीच में किसी एक दो दिन छूट गया है फिर से स्टार्ट नहीं करना, कंटिन्यू करो, रोकना नहीं है। अगर किसी कारणवश रुक गया है, भूल गए हैं, कोई इशू नहीं है, आपको कंटिन्यूस बेसिस पर इसको करना है फॉर फास्ट फास्ट रिजल्ट्स के लिए इसे जरूर करें। और हाँ, एक बात और, ये जो तीन तरीके मैंने सिखाए हैं, तीनों भी कर सकते हो, कोई एक भी कर सकते हो, कोई दो भी कर सकते हो, तो इसमें बिल्कुल भी कंफ्यूज ना रहें। मन में पॉजिटिव इंटेंशन के साथ करेंगे, जल्दी रिजल्ट्स मिलेंगे। वेट करोगे चीजों का तो मैं बोलूंगी जीरो। अगर जो लोग वेट कर रहे हैं, I will say it's a big zero. So positivity के साथ करें और रोज रात को आठ बज के आठ मिनट पर अगर आप चाहें तो मेरी lawofattraction की रेमेडी जो मैं शेयर करती हूँ वो फॉलो कर सकते हो। इन सब का आइडिया लिया करो, you know it is not mandatory कि हम सब कुछ करें, लेकिन lawofattraction भी हमें इतनी सारी नॉलेज देता है ना, हमें एटलीस्ट वो जरूर समझनी चाहिए और जानना चाहिए। सो ये एंजल कोड नंबर अपने LUCK के लिए एनहांस करो भाई, और हर चीज में सक्सेस पाओ जो आप डिजायर करते हो। मेरे साथ सब बोलेंगे राधे राधे।